करेला का भाजी, जो कि बहुत ही पौष्टिक होता है। खाने में थोड़ा कड़वा होता है, लेकिन जिस तरह से आज हम इसको फ्राई करेंगे ना, खाने में उतना कड़वा नहीं लगेगा। तो इसके लिए हम कढ़ाई चढ़ा देते हैं। कढ़ाई जैसे गर्म होता है, डाल देते हैं यहाँ पर सरसों का तेल। आप चाहें तो यहाँ पर वाइट ऑयल भी डाल सकते हैं, ऑप्शनल है। तेल जैसे गर्म हो जाता है, डाल देते हैं यहाँ पर करेला, जो हमने अच्छी तरह से बारीक बारीक करके काट के धो के रखा हुआ है। अभी सारे करेले को अच्छी तरह से कर देंगे मिक्स और यहाँ पर करेला को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा नहीं, हल्का सा फ्राई करेंगे पहले। करेला जैसे हल्का सा ब्राउन हो जाए, जैसे कि देख पा रहे हैं, ऐड कर देते प्याज। प्याज मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ का दो प्याज लिया हुआ है और साथ ही साथ ऐड कर देते हैं यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक। और नमक मिलाने के बाद सारी चीज़ों को अच्छी तरह से चलाते हुए मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा बहुत प्याज जो दिख रहा है उसको ना तोड़ देंगे और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, जब तक ना हम लोग का प्याज थोड़ा सा गुलाबी ना हो जाए। अब यहाँ पर ऐड कर देते हैं हल्दी पाउडर और हल्दी पाउडर डालने के बाद फिर से इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेना है अच्छी तरह से और इसको ना इसी तरह से हम लोग को फ्राई कर लेना है। फ्लेम आप मीडियम टू लो ही रखिएगा, हाई मत कीजिएगा, नहीं तो ये जो प्याज है ना, प्याज जल जाने का चांसेस है। तो जल जाएगा तो प्याज का जो मिठास है वो कम हो जाता है, तो इसीलिए प्याज का मिठास हम लोग को खोना नहीं है। इसको इसी तरह से हल्का हल्का करके फ्राई करते जाएंगे और ये धीरे धीरे ब्राउन होता जाएगा और इसको इसी तरह से हम लोग को फ्राई करना है बस। और क्या, इसी तरह से जैसे ये फ्राई हो जाता है बस हम लोग का रेसिपी है तैयार। इसको आप गर्मा गर्म एंजॉय करें राइस से, ये काफ़ी अच्छा लगता है खाने में। हाँ, थोड़ा कड़वा है, लेकिन हम जैसे पहले पूरा कड़वा होता था उतना कड़वा नहीं होगा। अब ये कुछ मीठा मीठा सा हो गया प्याज का मीठा के वजह से। चलो, आज का रेसिपी आप लोगों को कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं, till then bye bye and take care.